नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। इस समय विश्व कूटनीति की सबसे बड़ी खबर कम से कम हम तमाम भारतीयों के लिए तो सिर्फ एक है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका यात्रा। और इस यात्रा के इर्द गिर्द जिस तरह का पीआर मैनेजमेंट हो रहा है, जिस तरह की खबरें आ रही हैं, फोटो आ रही हैं, उससे एक बात साबित होने को बस है कि यह अपने आप में ऐतिहासिक यात्रा है। इससे पहले ना कोई प्रधानमंत्री अमेरिका गए, ना कभी आगे जा पाएंगे। इसका मर्म क्या है, इसकी हम पड़ताल करेंगे और साथ ही साथ इस पर भी चर्चा करेंगे कि रूस के राष्ट्रपति पुतिन की जो मुलाकात हुई है अफ्रीका के सात अहम देशों के साथ, क्या उससे खुलेगा ukraine युद्ध में शांति का कोई रास्ता? इस पर हम बातचीत करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज आपके साथ हम बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो अमेरिका यात्रा चल रही है इसे लेकर इसे लेकर तमाम तरह की खबरें हैं और सबसे बड़ी खबर यह है कि अमेरिका जो पहले नाराज था, कई चीज़ों पर सवाल उठा रहा था भारत को लेकर, अचानक ऐसा क्या हुआ कि इतने पलक पावड़े बिछ गए हैं, इस तरह का पीआर हो रहा है जैसे मान लीजिए सब कुछ पहली बार हो रहा है, पहली बार कोई प्रधानमंत्री वहां जा रहा है, पहली बार उसे सम्मान मिल रहा है, पहली बार, कितनी पहली बार है पता नहीं, लेकिन ये जो मामला पूरा पलटा है इसका राज क्या है?
देखिए, सीधी सी सवाल है कि जो आप पूछ रही है कि इसके पीछे स्ट्रेटेजिक शिफ्ट क्या है, क्योंकि सही बात तो ये है कि अभी तक india का अहमियत तो थी, जब नॉन अलाइनमेंट का ज़माना था तो बीच बचाव करने के लिए india को पूछी जाती थी। नॉन अलाइनमेंट जो कि देश जितने थे ज़्यादातर तीसरी दुनिया के जो हम कहते हैं उनके देश थे, उनका लीडर india को माना जाता था। और इस वक्त जो है वो स्थिति है नहीं, काफ़ी उसमें बदलाव हुआ है, टूट हुई है। तो ये देखते हुए भारतवर्ष का अहमियत नॉन अलाइन देशों की नेतृत्व के रूप में, ने, नेता के रूप में नहीं है, क्योंकि नॉन अलाइनमेंट ही कमज़ोर हो गया है। पर इस वक्त ये हुआ है कि ukraine युद्ध से ये बात साफ हो गया कि स्ट्रेटेजिक दरार जो दुनिया में है, रूस एक और, ताइवान के लेके चीन एक और, और इसके साथ साथ जो तीसरी दुनिया जिसकी अवधारणा अभी भी है, वो दुनिया अब अपना स्थान लेने के लिए तैयार है, क्योंकि जो पहले इन देशों की आर्थिक स्थिति थी इस वक्त नहीं है। india इस वक्त लगता है कि पांचवा सबसे बड़े इकोनॉमी के रूप में निकल निकल आ रहा है। लैटिन अमेरिका का काफ़ी डेवलपमेंट है, साउथ ईस्ट एशिया की इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, अफ्रीका अभी भी उस तरह से बढ़ा नहीं है, बढ़ने की संभावना है।
जी।
तो दुनिया बदल रही है और यूरोप की और अमेरिका की जो एक चिंता थी कि हम यूर रूस की सोवियत यूनियन की पतन के बाद हम ही दुनिया दुनिया के सर्वे सर्वा है, वो स्थिति है नहीं। तो इसीलिए मोदी जी की इस वक्त वो खास ज़रूरत उनकी है कि कैसे पूंछ ukraine से निकले, कैसे चीन को किनारे दर किनारे किया जा सकता है, इसकी कोशिश अगर करना है तो भारतवर्ष का एक अहम भूमिका होगा और इसीलिए रेड कारपेट बिछाई जा रही है।
किनारे किया जा सके। हम्म।
और दूसरी बात ये भी जो अमेरिका ने घोषणा किया है कि हम एक क्या कहेंगे डिसएंगेज तो नहीं करेंगे, हम सेपरेट तो नहीं करेंगे, पर हम कोशिश करेंगे कि आर्थिक रूप में फ्रेंड शोरिंग जिसे कहते हैं वो सब करने की कोशिश करें कि बंधु देश जो है उनके पास ही हम जाएंगे, नया जो विकास करना चाहते, इंडस्ट्री करना चाहते उसके लिए, क्योंकि अमेरिका में वो सब बन नहीं सकता, उनकी लेबर कॉस्ट बहुत हाई है।
जी। जी।
तो हिंदुस्तान का इसीलिए
और इसी क्रम में जो दिखाई दे रहा है, खासतौर से जो माइक्रॉन चिप्स को लेकर डील की बात है कि इतने बिलियन डॉलर्स की डील हो रही है और ये वही है जो पूरा अमरी चीन का सैंक्शन है, उसके मद्देनज़र अमरीकी राष्ट्रपति चाहते भी हैं, biden ने ये एक्सप्रेस भी किया है कि ये समझौता हो, ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां यहाँ पर आएँ। तो जो बिजनेस डील है, एक तो एक राजनीतिक बात आपने बताई कि कूटनीति में, विश्व कूटनीति में क्या दरारें हैं, क्या फॉल्ट लाइंस हैं ukraine युद्ध के मद्देनज़र। ये जो बिजनेस डील है जिसके बारे में पहले से खबरें आने लग गई कि इतना होगा, यहाँ तक पहुंच गया कि इसका सपोर्टिंग जो प्लांट है वो गुजरात के सानंद में लगेगा। तो ये जो पूरा खेल चल रहा है बिजनेस वाला, जिसे लेकर इतना हंगामा है, ये चिप है क्या बला और चीन का इससे क्या रिश्ता है?
देखिए भाई, अभी जो बात कर रहा था कि बिजनेस की तौर पे ये कहना कि हमारा सप्लाई चेन, मतलब अमेरिका का सप्लाई चेन चीन से जुड़ा हुआ है इस वक्त, ताइवान से जुड़ा हुआ है, साउथ कोरिया जापान से जुड़ा हुआ है, तो इनको कैसे कम से कम चीन से हटाया जाए, क्योंकि इसमें चीन का एक बहुत बड़ा अहम भूमिका है। तो माइक्रॉन चिप का भी नहीं बात हो रही है। अभी जो बात हो रही है कि माइक्रॉन चिप की टेस्टिंग जो है वहाँ पर करेंगे, 2.7 बिलियन डॉलर की जो प्लांट है टेस्टिंग यूनिट होगा जो कि गुजरात में रहेगा। इसके पहले भी वेदांता का आपको याद होगा 10 बिलियन डॉलर की लागत की ये प्लांट की बात हो रही थी। इस पे भारतवर्ष की गवर्नमेंट करीब 5 बिलियन डॉलर तक छूट देने के लिए या सपोर्ट देने के लिए तैयार थे।
मेरे ख्याल से आप वही जिक्र कर रहे हैं जो पहले महाराष्ट्र में आया और उसके बाद चुनाव से पहले गुजरात गया।
हाँ, जो महाराष्ट्र में होने वाला था गुजरात में शिफ्ट किया, जिसमें काफ़ी नाराज़गी थी महाराष्ट्र का था, पर इन वो प्लांट कोलैप्स कर गया, वो कोई आगे बढ़ा नहीं है।
हंगामा भी रहा, नाराजगी रही।
तो ये दस्तखत करना और उस पर प्लांट बनना अलग बात है, पर गौर करने की बात यह है कि माइक्रॉन चिप नहीं बनेगा यहाँ पे, ये टेस्टिंग यूनिट है, चिप और कहीं बनेगा।
सारी टेस्टिंग यूनिट की बात है।
टेस्टिंग यूनिट की सिर्फ बात।
इसी इसी में एक और जो फोटो आई है और जो वीडियो भी आया है एलन मस्क का, और जिसमें वो बता रहे हैं कि बस हमारी कार वाला कुछ समझौता हो रहा है, तो वो भी इसी तरह का एक, क्योंकि उन्होंने कुछ कंक्रीट नहीं बोला, लेकिन वीडियो में मीटिंग के बाद जब मोदी जी से मिलके आए तो उन्होंने बताया बहुत अच्छी मीटिंग रही और हम बड़ी घोषणा करने वाले हैं।
देखिए, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का मार्केट बहुत बड़ा होने वाला है दुनिया में, सभी कह रहे हैं कितना बड़ा होगा नहीं होगा बात की बात है, पर इस वक्त मार्केट की बढ़ने की संभावना है। चीन में टेस्ला की मार्केट काफ़ी बड़ी थी, इस वक्त चीन की इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ने उस मार्केट को काफ़ी ठप कर दिया है, इसीलिए टेस्ला खोज में है कहाँ पर उस मार्केट को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, कैसे बढ़ा सकते हैं। चीन में भी गए थे ये, और भारतवर्ष मार्केट है तो यहाँ पर भी आएंगे। पर मुख्य चीज़ जो है टेक्नोलॉजी यहाँ बैटरी की है।
जी।
बैटरी की टेक्नोलॉजी हमारे पास नहीं है, ना टेस्ला के पास है। इस वक्त बैटरी की टेक्नोलॉजी ज़्यादातर चीन के पास है। तो इसीलिए गाड़ी बना दो ठीक है, पर उसका असली जो टेक्नोलॉजी खर्चा लागत जो है वो अगर नहीं करेंगे तो आपका वही होगा जो दूसरी चीज़ों में हो रहा है। आप असेंबली करेंगे पर आपके पास टेक्नोलॉजी नहीं होगा।
जी, टेक्नोलॉजी नहीं आएगी। और इसी क्रम में हमें ये भी दिखाई दिया, क्योंकि अमेरिका में प्रधानमंत्री हैं, योग दिवस है, तो योग दिवस को लेकर भी बहुत ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर वो वहाँ मौजूद थे। तो एक तरह से एक दूसरे ढंग का बड़े पैमाने पे 2024 की जो तैयारी है वो मोदी जी वहाँ से करते दिखाई दे रहे हैं और उनको विश्व गुरु बनाने के लिए जो तैयारी है, योग वाली जो फोटोज़ हैं, बाकी तमाम लोगों के साथ, और ख़ासतौर से जो भारतीय मीडिया है वह बता रहा है कि ये ऐतिहासिक, अभूतपूर्व और शायद इतिहास में भारत का नाम सोने के अक्षरों से लिखा जाएगा अमेरिका इस यात्रा के बाद।
हाँ, विश्वगुरु का प्रचार तो हम कर ही रहे हैं कि मोदी जी विश्वगुरु बन गए, भारतवर्ष विश्वगुरु बन गया है, पर करके दिखाना और कहने में फ़र्क होता है, कहने और करने में। तो ये देखिए कहाँ तक चलती है। पर आप जो कह रहे हैं सही है कि प्रचार यंत्र पूरी तरह से लगा हुआ इसके पीछे, और क्या होगा नहीं होगा ये तो भविष्य बताएगा। खास तौर से जो संधि हो रही है और भी एग्रीमेंट्स हो रही है, उसका तो बहुत देखना पड़ता है, समय लगता।
काफी समय भी लगेगा जी।
पर मुख्य जो चीज़ और अभी तक सामने नहीं आया है, मिलिट्री रिलेशनशिप क्या होगा, क्योंकि रूस से हम बहुत सामान लेते हैं, चीन से हमारा बॉर्डर को लेकर टकराव है, तो वो स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप क्या होगा वो अभी तक साफ नहीं है। जयशंकर का कुछ बातें से हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर से साफ है कि हम रूस से अपना संपर्क संबंध तोड़ने की स्थिति में नहीं है, ना करना चाहते हैं।
संबंध कोई तोड़ देंगे जी,
तो देखते हैं इन चीज़ों पे क्या होता है, निकलेगा क्या।
निकलेगा क्या, जी जी। अब हम चलते हैं एक ऐसे युद्ध की तरफ जो लगातार बढ़ा जा रहा है, चल रहा है, ukraine युद्ध, और इसमें जो शांति की बातचीत है वो कहाँ है, कैसी है, ये तो अलग हम लगातार इस पे चर्चा करते रहे। इसी क्रम में जो एक अहम बैठक हुई है रूस के सेंट पीटर्सबर्ग में, जिसमें अफ्रीका के सात देश शामिल हुए और पुतिन ने काफ़ी साफ-साफ शब्दों में ukraine युद्ध को और जो अफ्रीका इस युद्ध की वजह से समस्याएं झेल रहा है उसको लेकर भी कई घोषणाएं की। ये जो मुलाकात हुई है इसकी क्या अहमियत है, क्या ukraine युद्ध पे कोई असर पड़ेगा इसका?
देखिए, ये जो सात देश के नुमाइंदे हैं वो पहले ukraine गए थे। उस वक्त तो काफ़ी अमेरिका, यूरोप से काफ़ी जो रिएक्शंस था कि ये क्या है, ये कौन होते हैं ऐसे करने के लिए, तो वो जंग के बारे में वो ये नहीं कहना चाहते हैं कि शांति की बातचीत शुरू हो। उनका हिसाब से अभी भी जंग चलना चाहिए, रूस को कितना ब्लीड कर सके, कितना उनका खून बहा सके, और ukraine तो खैर खर्चे के खाते में है ही, तो उस पर क्या फ़र्क पड़ता उनको।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह से रूस को कमज़ोर किया जाए और रूस और चीन के बीच में एक्सिस न बन पाए, इसकी भी कोशिश की जाए। पर जो मुख्य चीज़ है इसमें कि किसी की बीच बिचाव तो नहीं मान रहे हैं, जंग बरकरार रखना चाहते हैं, पर पुतिन ने इन सात देशों के नुमाइंदों को दिखाया उस चुक्ति का जिसपे ukraine का भी हस्ताक्षर है, एग्रीमेंट जो उस वक्त लड़ाई की तीन महीने बाद ही तुर्की में इसकी बैठक हुई थी और जिसमें दोनों की दस्तखत उसने दिखाया कि ukraine का दस्तखत, रूस का भी दस्तखत दिखाया और बताया भी हमारे कुछ चीज़ों में तभी भी असहमति थी, पर मुख्य चीज़ था कि यहाँ पर नेटो ukraine ज्वाइन नहीं करेगा, न्यूट्रल होगा।
वो एग्रीमेंट। असहमति है,
और यही उनकी मुख्य शर्त थी जिसको उन्होंने दिसंबर, आपको याद होगा 21 दिसंबर 2021 के दिसंबर में उन्होंने नेटो को लिखा था कि आप ये चीज़ें मान लो कि नेटो और रूस के तरफ नहीं आएगा, ईस्टवर्ड मार्च नहीं होगा।
मार्च नहीं होगा और फिर ये शांति हो सकती है इस इलाके में।
तो वही वही बात उन्होंने बताया था कि ये तो हम ukraine एग्री कर चुका था तीन महीने के अंदर और हम तो इसीलिए अपने टैक्स को वापस लिए थे इस बात पे पर। इसके बाद मुकर गया, हम इसकी जिक्र कई बार कर चुके हैं।
जी
जेलेंस्की जेलेंस्की के साथ बोरिस जॉनसन मिलने गए, इसका बाद जेलेंस्की मुकर और बदलने के पीछे और एक राज जो है वो अभी निकल के आ रहा है कि यही वजह था कि उन्होंने प्रॉमिस किया था ukraine को, हम आपके ऐसे हथियार देंगे जिससे ukraine रूस को हरा सकता है।
जी, तस्वीर पूरी बदल गई।
तो हाई मार्च लेके बहुत सारे ऐसे हथियार दिए थे जिससे रूस को काफ़ी उस वक्त कुछ नुकसान भी हुए थे।
जी, नुकसान भी हुआ था उस समय।
पर इस वक्त की जो तथाकथित ऑफेंसिव की बात हो रही है वो आठ गांव, चालीस किलोमीटर, सात किल, साठ किलोमीटर, इस तरह की बातें हो रही है।
अब हम आपसे जानना चाहेंगे एक ऐसे शख्स के बारे में जो अभी हाल में दुनिया से उन्होंने विदा ली और जिन्होंने दुनिया में किस तरह से अमेरिका साजिशें रचता है, युद्ध साजिशें रचता है, जो Pentagon Papers का खुलासा था वह किया, daniel elseberg, उनके बारे में हम कैसे आज याद करें जब युद्ध में घिरा हुआ है दुनिया का पूरा मानचित्र। उस समय जो पीस एक्टिविस्ट के तौर पर अमेरिका की सत्ता को सीधे सीधे तथ्यों के साथ जिन्होंने चुनौती दी, आ, उनके बारे में बताइए कि दुनिया कैसे देखे, कैसे याद करे इनको।
देखिए, daniel elseberg हमारी पीढ़ी के लिए एक अहम फिगर थे। क्यों? क्योंकि वियतनाम वॉर आपके अब्बा जान के फिगर पीढ़ी, मेरी पीढ़ी जो है, उन सबको एक इंस्पिरेशन मिला था वियतनाम के खिलाफ जो संघर्ष हो रहा था उसको लेके। वो सिर्फ वियतनामी सेनाएं लड़ रहे थे, लिबरेशन फोर्सेस लड़ रहे थे हो ची मिन्ह के नेतृत्व में। सिर्फ इतना नहीं कि दुनिया में एक बहुत बड़ा पीस मूवमेंट खड़ा हुआ था, अमेरिका में भी खड़ा हुआ था। daniel elseberg नेशनल सिक्योरिटी की जो एक्सपर्ट्स थे उसमें से अन्यतम थे। He was one of the leading experts national security की दफ्तर में थे और डिफेंस से लेकर फॉरेन मिनिस्ट्री के बीच में वो दोनों उसमें रहे और
मतलब अमेरिका के सिस्टम के भीतर के अहम व्यक्ति थे।
भीतर थे, अहम व्यक्ति थे। चालीस इकचालीस साल उम्र की उस वक्त उनकी थी और उनके हाथ में इनकी pentagon papers जो आए थे वो एक स्टडी थी रैंड कॉरपोरेशन की, जो बताया था कि वियतनाम की लड़ाई अमेरिका जीत नहीं सकता, हारेगा।
ये Pentagon Papers में था।
Pentagon Papers का निष्कर्ष था और डिफेंस डिपार्टमेंट की स्टडी थी, खुद
खुद मतलब अमेरिका के डिफेंस डिपार्टमेंट की का अध्ययन था,
अध्ययन था, रैंड कॉरपोरेशन के दिया था। ऑफ रैंड कॉरपोरेशन उसी की एक हिसाब से इंस्टीट्यूशन है जो डिफेंस डिपार्टमेंट के काफ़ी क्या कहेंगे अंडर है कि वो जो कहते हैं वही स्टडी वगैरह करते हैं।
जी। हम्म उसी तरह का अध्ययन रहता
पर उनकी ये स्टडी ऐसे लोगों के हाथ में सिर्फ पड़ सकता था जिनकी सिक्योरिटी क्लियरेंस काफ़ी हाई है, ऐरे गहरे के हाथ में नहीं पड़ सकता था। तो उन्होंने छियालीस वॉल्यूम्स पे था स्टडी, सात हज़ार पेजेस थे, उसको अपने हाथ से जिरोक्स करके फोटोकॉपी करके उन्होंने दो साल कोशिश की थी 69 से 71 तक कि कांग्रेस में कोई कांग्रेसमैन इस चीज़ को उठाए कि क्यों आप लड़ाई लड़ रहे हैं जब उस पर अमेरिका जीत नहीं सकता, हारी होना है।
और अमेरिका को इतना नुकसान होगा।
और अमेरिका के जवान उस वक्त सड़क पे थे, पीस मूवमेंट बहुत बड़ा था, लोग जो उनका उस वक्त कंपलसरी मिलिट्री सर्विस था जिससे उनको वियतनाम भेज रहे थे, बहुत सारे तो अफ्रीकन अमेरिकन जिसे कहते हैं वो उसमें शामिल किया जा रहा था उनको मरने के लिए वियतनाम।
हम्म।
तो बहुत बड़ा एंटी वॉर मूवमेंट वियतनाम के वॉर को लेकर अमेरिका में भी था। तो दो साल कांग्रेस में कोई भी कांग्रेसमैन इसको लेने के लिए तैयार नहीं था।
मतलब ये तमाम जगहों पे गए उन लोगों से
उनसे कोशिश किया तो लेने के लिए इनकार कर दिया, बोलने के लिए इनकार कर दिया, तब जाके उन्होंने वॉशिंगटन पोस्ट न्यूयॉर्क टाइम्स को दिया। इसके बाद जब खुलासा हुआ, उनका ये था कि मुझे तो जेल आजीवन आजीवन ये कारावास मेरा होने वाला है, तो वो जान के वो कर रहे थे।
जाना ही जाना हाँ।
और उनकी ये जो हिम्मत थी एक हिसाब से, वो हिम्मत जो थी इस इसके यही हमारी सबकी इंस्पिरेशन थी कि ऐसे लोग भी पीस मूवमेंट में शामिल हो रहे हैं। और इसीलिए अभी उनकी 92 इयर्स, बयानबे साल में उनका मौत हुआ है पैंक्रियाटिक कैंसर से। इसके बाद वो पूरे पीस एक्टिविस्ट के रूप में निकले। उनका केस चला नहीं क्योंकि निक्सन ने वो एक वाइट हाउस प्लम्बर्स ग्रुप बनाया था जो गैर कानूनी राष्ट्रपति गैर कानूनी काम कर रहा था, वो पकड़ा गया था।
अमेरिकी राष्ट्रपति जी।
वाटर गेट स्कैंडल जो उसी में निकला है, पर उसका शुरुआत हुआ था daniel elseberg से।
हम्म। और ये फ़ोटो भी बहुत अहम है, थोड़ा इस फ़ोटो के बारे में भी बताएँ।
daniel elseberg यहाँ बैठे हुए हैं, जवान थे तब, चालीस इकतालीस साल तो जवान ही मानेंगे। ये है हॉवर्ड जिन की बहुत बड़े इतिहासकार है, पीपल्स हिस्ट्री ऑफ अमेरिका जिसने जिन्होंने लिखा है, उसके साथ साथियों ने मिलकर किया है काम।
इतिहास इतिहास हिस्टोरियन
और ये है नॉम चॉम्स्की, काफ़ी नौजवान थे नॉम चॉम्स्की।
नॉम चॉम्स्की।
daniel elseberg भी अभी भी अभी भी हैं, जिन नहीं रहे, पहले गए, और elseberg की पैंक्रियाटिक कैंसर से अभी मौत हुई है।
नॉम चॉम्स्की अभी हैं जी। जी।
तो इनकी अहम जो भूमिका है वो आज इस तरह के कोई फिगर नेशनल सिक्योरिटी स्टेट के अंदर आके बाहर नहीं आया कि अमेरिका का वॉर को विरोध करना। इसके बाद विरोध जो हुआ है, अंदर की खबरें निकली है, स्नोडेन के से चेल्सी मैनिंग के ज़रिए निकला है, विकीलीक्स इसको खुलासा किया, तो और तरीके से निकल रहा है।
जी स्नोडेन हुए हैं।
पर ये जो कहे ना हाईएस्ट लेवल का जो एक security expert security state America के विरोध करे, ये एक अनोखा इतिहास है।
सीधे सीधे निक्सन से भिड़ंत करे।
और इसीलिए हमारी पीढ़ी की इंस्पिरेशन रहा कि उसके बाद वो कभी भी पीछे नहीं हटे और लगातार इसके पीछे संघर्ष किया। और उनका डूम्सडे मशीन दूसरा किताब है कि कितने लोग मरेंगे न्यूक्लियर वॉर पे, उसको भी पढ़ने लायक है।
जी।
तो इसीलिए daniel elseberg हमारी, जब मैंने कहा था, हमारी पीढ़ी के लिए इंस्पिरेशन है। और आने वाले
और शायद आज की तारीख में और ज़्यादा याद किए जाने ज़रूरी हैं, क्योंकि इस समय भी युद्ध की विभीषिका देख रहे हैं और बात करने वाले लोग कम हैं उस पर खिलाफ।
बिल्कुल नाभिकीय अस्त्रों के इस्तेमाल की ओर हम बढ़ रहे हैं। और शांति की बात जो आपने इसके पहले जिक्र किया, शांति की बात अभी भी उस तरह से आ नहीं रहा है। अफ्रीकन देशों की तरफ से कोशिश है, पर आपने देखा उस कोशिश करीब करीब नाकाम इसलिए है कि उसको ukraine मानने के लिए तैयार नहीं है।
उस तरह का
और जब तक नेटो और अमेरिका इसको ukraine को नहीं कहेगा कि शांति को और बार बढ़ना है, तब तक ये युद्ध बंद होने वाला नहीं है।
जी
तो इसीलिए भी elseberg को याद करना कि नाभिकीय अस्त्रों की क्या परिणाम दुनिया को कर सकता है, तो उसके लिए हमें याद करना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, यह चेहरा हम सबको बहुत बड़ी राहत देता है। यह चेहरा यानी daniel elseberg और उनका पूरा योगदान शांति की प्रक्रिया में जो है वो आज की तारीख में बताता है कि अगर सच आपके साथ है और आप सच्चाई के साथ शांति के लिए काम करना चाहते हैं तो कोई भी बड़ी ताकत आपको रोक नहीं सकती। आज हमें इस तरह के अनगिनत चेहरों, अनगिनत नामों की जरूरत है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की, ताकि दुनिया में अमन का राज स्थापित हो सके। शुक्रिया।